नेक्स्ट क्वेश्चन 2002 का सवाल है। Question says the acceleration due to gravity is g at a point distance r from centre of earth of radius r. If r is less than r then हमें ऑप्शन बताने हैं कि इनमें से सही कौन सा है। पहला है कि g is proportional to r, g is proportional to r square, g is proportional to one by r, या फिर g is proportional to one by r square. Now simple सवाल है, मैं हमेशा अपने क्लास में स्टूडेंट्स को कहता हूँ कि ये ग्राफ हमें ध्यान रखना है, ये रिजल्ट हमें ध्यान होना चाहिए। सो, ये आपका प्लेनेट अर्थ, प्लेनेट अर्थ पे अगर मान लीजिए हम सेंटर से लेके इस डायरेक्शन में जा रहे हैं, सो, हमारा acceleration ड्यू टू gravity जो है जी, उसकी वैल्यू हम कहते हैं ऐसे, पहले तो लीनियर वेरी करेगा, उसके बाद वन बाई आर स्क्वायर से। सो, यहाँ पे वन बाई आर स्क्वायर से वेरी हुआ, यहाँ पे g is proportional to r. और अगर इसकी हमें एग्जैक्ट वैल्यू लिखनी हो तो इसमें हम यहाँ पे वैल्यू लिख सकते हैं कि जी डैश जो है that will be equal to four by three, four by three pi g rho r. ये अपना variation inside the planet earth होएगा और बाहर इसका G M by R square से वेरी करेगा। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि g will be proportional to r, hence option number A would be the right answer.